नमस्कार। आज हम B.Ed Class के लिए माइक्रो टीचिंग के अंतर्गत खोजपूर्ण प्रश्न कौशल पर एक पाठ्य योजना प्रस्तुत कर रहे हैं। इस पाठ्य योजना के माध्यम से निश्चित ही विद्यार्थियों में खोजपूर्ण प्रश्न कौशल की दक्षता विकसित हो सकेगी। तो प्रस्तुत है खोजपूर्ण प्रश्न कौशल पाठ्य योजना। सबसे पहले आप जिस कक्षा का पाठ लेंगे वो कक्षा का उल्लेख करेंगे, दिनांक डालेंगे, विषय लिखेंगे, उसमें कालखंड, समय अवधि आदि अंकित करेंगे, प्रकरण लिखेंगे, जैसा कि यहाँ पर हमने प्रकरण विटामिन ए लिया है, और कौशल कौन सा है, खोजपूर्ण प्रश्न कौशल। आइए हम सबसे पहले देखते हैं खोजपूर्ण कौशल के उद्देश्य क्या है। छात्रों के पूर्व ज्ञान का परीक्षण करना, छात्र के नवीन ज्ञान के प्रति समझ को जानने, जांचने के लिए प्रयोग करना, खोजपूर्ण प्रश्न कौशल दक्षता विकसित करना, कक्षा में छात्रों की सहभागिता सक्रियता रखना, छात्रों को वैज्ञानिक सोच के लिए प्रोत्साहित करना, उनकी सृजनात्मकता और कल्पना शक्ति को प्रेरित करना, ये सब इस कौशल के मुख्य उद्देश्य हैं। अब यहाँ पर इस कौशल के घटक एक बार आप देख लें। सबसे पहला है संकेतक या अनुबोधन क्रिया, जिसको हमने पी से संकेतित किया है। अधिक सूचना प्राप्ति प्रविधि यानी एस एफ आई, पुनः केंद्रण तकनीकी यानी आर एफ या रिफोकसिंग, पुनर्निर्देशन प्रविधि यानी रिडायरेक्शन टेक्निक आर डी, समीक्षात्मक अभिज्ञान प्रविधि इंक्रीजिंग क्रिटिकल अवेयरनेस आई सी ए। तो ये यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म जो दिए हैं ये इन घटक के जो है संक्षिप्त रूप हैं। और आज हमारा इस कौशल का विशिष्ट उद्देश्य है कि विद्यार्थियों में खोजपूर्ण प्रश्न कौशल दक्षता विकसित करना। अब आप एक इस प्रकार का प्रारूप बना लेंगे, शिक्षक क्रिया, छात्र क्रिया और घटक। तो जैसा कि प्रकरण था विटामिन ए, तो हमने सबसे पहला प्रश्न किया विटामिन किसे कहते हैं। यहाँ पर विद्यार्थी प्रश्न का उत्तर देने में असमर्थ रहते हैं, कोई रिस्पांस उनसे नहीं मिलता है। तो हम अब एक यहाँ पर उनको संकेत देते हैं कि ऐसे पोषक तत्व जिसकी शरीर को स्वस्थ रखने के लिए कम मात्रा में आवश्यकता होती है, क्या कहलाते हैं? तो विद्यार्थियों की तरफ़ से उत्तर आता है कि विटामिन कहलाते हैं। तो यहाँ घटक पी हुआ क्योंकि हमने यहाँ पर संकेत दिया। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, प्रश्न कर रहे हैं कि घुलनशीलता के आधार पर विटामिन कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर हमने विस्तारीकरण किया है, इसलिए विद्यार्थी उत्तर देते हैं कि दो प्रकार होते हैं और घटक हो जाएगा यहाँ पर एस अब घुलनशीलता के आधार पर विटामिन के दो प्रकार कौन कौन से हैं? तो जल में घुलनशील और दूसरा वसा में घुलनशील। इसलिए यहाँ पर घटक कौन सा होगा? एस होगा। अब जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? जो आसानी से जल में घुल जाते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि विटामिन सी की जो गोली होती है वो आसानी से घुल जाती है। तो इस आधार पर विटामिन बी और सी यहाँ पर उत्तर देते हैं बच्चे, ये एस एफ़ आई हुआ। अब हमको वसा में घुलनशील विटामिन की जानकारी पूछना है तो हम उनको पूछते हैं कि वनस्पति घी के डिब्बे पर कौन कौन से विटामिन तो यहाँ विद्यार्थी बताते हैं कि विटामिन ए और विटामिन डी युक्त लिखा होता है। तो यहाँ पर संकेत दिया हमने और उसके आधार पर उत्तर प्राप्त किया, इसलिए यहाँ पर घटक होगा पी। इस प्रकार वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? तो विटामिन ए, डी, ई, के, ये सभी जानकारी आती है। तो यहाँ पर घटक हो जाएगा S F I. Vitamin A का रासायनिक नाम क्या है? अब देखिए यहाँ पर विद्यार्थी को हम केमिकल नेम यानी रासायनिक नाम की तरफ़ फोकस करेंगे उनको कि वो रासायनिक नाम बता सके। और यहाँ पर यदि विद्यार्थी उत्तर देते हैं रेटिनॉल, तो इसका घटक हो जाएगा आर एफ। अब रेटिनॉल किसके लिए आवश्यक है हमारे शरीर में? तो फिर हम संकेत देते हैं कि नेत्र संबंधी संकेत देते हैं और विद्यार्थियों का उत्तर आता है कि स्वस्थ नेत्र के लिए। तो यहाँ पर किसके लिए आवश्यक है, इसलिए यहाँ पर एस एफ आई भी हुआ और संकेत देकर के पूछा गया इसलिए स्वस्थ नेत्र के लिए। विटामिन ए के प्रमुख स्रोत कौन कौन से हैं? तो जैसा कि आगे आपने देखा था कि चूंकि वसा में घुलनशील है और वसा जो है दूध, मक्खन, अंडा आदि से प्राप्त होती है, तो इस प्रकार यहाँ पर हमने पी घटक लिख सकते हैं।
विटामिन ए के स्रोत कौन कौन से अन्य स्रोत? तो अन्य स्रोत में बच्चे उत्तर दे सकते हैं, अखरोट, पपीता, गाजर इत्यादि, तो ये एस एफ आई होगा। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो यहाँ पर उत्तर प्राप्त होता है एस एफ आई, मतलब रतौंधी। तो ये एस एफ आई में हुआ क्योंकि हमने जानकारी प्राप्त की। अब इस रोग के लक्षण पूछते हैं, यदि प्रथम छात्र उत्तर नहीं दे सकता है तो हम दूसरे छात्र पर इस प्रश्न को ले जाते हैं, इस रोग के क्या लक्षण, इसलिए यहाँ पर हमने आर डी घटक लिखा है। और फिर उसका उत्तर प्राप्त होता है कि यह एक प्रकार का नेत्र रोग है, आंखों की बीमारी है। इस रोग में रोगी को दिन में तो दिखाई देता है लेकिन रात के वक्त वो ठीक से देख नहीं पाता है। तो यहाँ पर हमने उसका और जानकारी प्राप्त की, इसलिए एस एफ आई हुआ। अब रतौंधी में रात को दिखाई न देने का क्या कारण है? यहाँ पर हम कारण पूछ रहे हैं कि आखिर रतौंधी में रात को क्यों नहीं दिखाई देता है। तो यहाँ पर विद्यार्थी से अपेक्षा की जाती है कि वह इस प्रकार का उत्तर दे, नहीं तो फिर स्पष्टीकरण दिया जाता है कि ये दृष्टि विकार का एक प्रकार है, इसे रात का अंधापन भी कहते हैं, जो एक रेटिना की समस्या है। रेटिना की छड़ कोशिकाओं में रोडोप्सिन नामक पदार्थ पाया जाता है और प्रकाश का विघटन हो जाता है तो रोडोप्सिन का जब विघटन होता है, किंतु जब प्रकाश से अंधेरे में आते हैं तो रोडोप्सिन का निर्माण उसी तत्परता से, उसी शीघ्रता से नहीं हो पाता है और इस कारण वह व्यक्ति देख नहीं पाता है। तो यही जो है रतौंधी जो है होती है और इसी कारण रतौंधी में हम रात को नहीं देख पाते हैं। तो यहाँ पर कारण जानने की कोशिश की, इसलिए घटक हो जाएगा आईसीए। तो इस प्रकार से आज आपने इस पाठ्य योजना के माध्यम से जो है खोजपूर्ण प्रश्न कौशल की दक्षता के बारे में समझा होगा और इस दक्षता को विकसित करने का तरीका जाना होगा। आज हमने यहाँ पर विटामिन ए के बारे में चर्चा की थी। अब आइए हम स्वमूल्यांकन कर लेते हैं। तो उनको एक सारणी बनाना होती है इस प्रकार की, जिसमें घटक, टेली और कुल। तो संकेत या अनुबोधन चार हुए हैं, तो चार हमने यहाँ पर डंडे खींचे, इसलिए कुल चार। फिर अधिक सूचना प्राप्ति प्रविधि एस एफ आई पाँच और तीन आठ, तो इस प्रकार से कुल आठ। आर एफ एक हुआ तो जीरो वन। एक छात्र से के बाद दूसरे छात्र से पूछा तो आर डी एक हुई और आई सी ए यानी हमने अभिज्ञान प्रविधि का उपयोग किया तो इस प्रकार से एक हुआ। तो इस प्रकार से आप टेली और उसका टोटल करना इस फॉर्मेट के माध्यम से सीख सकते हैं।
Thank you. तो आशा करता हूँ कि आपको इस पाठ्य योजना के माध्यम से खोजपूर्ण प्रश्न कौशल के बारे में जानकारी प्राप्त हुई होगी, उसकी टैली कैसे निकालते हैं और किस प्रकार से उसको लिखा जाता है, ये सब आपने आज यहाँ पर समझा होगा। Thank you.